इस वीडियो में आप सीखेंगे Google pay app द्वारा मोबाइल रिचार्ज और बिल का भुगतान करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें। हमारी नई वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें। Google pay app की सहायता से आप बहुत ही आसानी से प्रीपेड मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं और साथ ही postpaid mobile, landline, electricity, water, D T H, broadband, gas इत्यादि का बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। इनके लिए Google pay app में आपका बैंक अकाउंट लिंक्ड होना आवश्यक है, जिसकी जानकारी हम आपको पिछली वीडियो में दे चुके हैं। उसकी वीडियो की लिंक और Google Pay के अन्य वीडियोस की प्लेलिस्ट के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही gyanyagya के द्वारा बनाई गई वर्ड, एक्सेल, पावरपॉइंट, टैली इत्यादि वीडियोस के प्लेलिस्ट के लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो में हम आपको प्रीपेड मोबाइल को रिचार्ज करने का तरीका और landline bill payment करना बता रहे हैं। इसी तरह आप दूसरे बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। इसके लिए अपने एंड्रॉयड फ़ोन में दिखाई दे रही ऐप्स में से Google pay app पर क्लिक करें और रजिस्ट्रेशन करते समय जो फोर डिजिट का न्यूमेरिक पिन आपने बनाया था उसकी सहायता से लॉगिन करें। यहाँ रुपीस वाले आइकन पर टच करें। इसको टच करते ही आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इनमें से मोबाइल रिचार्ज ऑप्शन पर टच करें। यहाँ जिस नंबर को आप रिचार्ज करवाना चाहते हैं वो टाइप करें। आप चाहें तो अपने फ़ोन कॉन्टैक्ट्स में से भी नंबर सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए फ़ोन बुक वाले आइकन को टच करें। इससे फ़ोन बुक ओपन हो जाएगी। इसमें से जिस भी नंबर पर आप रिचार्ज चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें। हम फिलहाल दूसरे किसी नंबर को रिचार्ज करना चाहते हैं तो क्रॉस को टच करके दोबारा रिचार्ज पेज पर चलते हैं। अब यहाँ पर वो नंबर टाइप कीजिए और एरो के निशान को टच कीजिए। ऐसा करते ही ये ऐप ऑपरेटर अपने आप सिलेक्ट कर लेती है। Google Pay ने जो ऑपरेटर सिलेक्ट किया है, यदि वो सही नहीं है तो आप अपने सिम ऑपरेटर का नाम चेंज भी कर सकते हैं। ऑपरेटर का नाम चेंज करने के लिए यहाँ दिखाई दे रहे ऑपरेटर के नाम को टच करें। अब इस लिस्ट में से ऑपरेटर चुनें। ऑपरेटर चुनते ही आपसे स्टेट सेलेक्ट करने को कहा जाएगा। दिखाई दे रही लिस्ट में से सिम जिस स्टेट की है उस पर क्लिक करें। स्टेट सेलेक्ट करते ही ये स्क्रीन दिखाई पड़ेगी। यदि यहाँ कोई निकनेम देना चाहते हैं तो वो टाइप करें। अब कंटिन्यू को टच करें। कंटिन्यू को टच करते ही आपके नंबर और ऑपरेटर से संबंधित जितने भी रिचार्ज प्लान्स होंगे वो यहाँ पर दिखाई देंगे।
आप इनमें से अपनी आवश्यकता अनुसार कोई भी प्लान चुन सकते हैं। हम अभी उदाहरण के लिए दस रुपए वाला रिचार्ज अमाउंट सिलेक्ट कर रहे हैं। अमाउंट सिलेक्ट करते ही कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखाई पड़ेगी। अगर आपके Google Pay में एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट लिंक्ड हैं तो इस एरो के निशान पर क्लिक करके आप वो बैंक सिलेक्ट कर सकते हैं जिससे आप रिचार्ज करना चाहते हैं। प्रोसीड टू पे को टच करें। प्रोसीड टू पे पर टच करते ही प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपसे यू पी आई पिन एंटर करने को कहा जाएगा। यहाँ आपके बैंक अकाउंट का यू पी आई पिन एंटर करके टिक मार्क पर टच करें। टिक मार्क को टच करते ही पेमेंट हो जाएगा और फिर ये स्क्रीन दिखाई देगी। फिलहाल यहाँ पर वेटिंग दिखाई पड़ रहा है। जैसे ही मोबाइल रिचार्ज हो जाएगा तो यहाँ पर पेड दिखाई पड़ेगा। इस पर टच करके हम डिटेल्स देख सकते हैं। देखिए यहाँ राइट का निशान आ गया है, यानी रिचार्ज सक्सेसफुली हो गया है। अब बैक ऑप्शन पर टच करके हम Google Pay के होम स्क्रीन पर चलते हैं और आपको बिल पेमेंट करना बता देते हैं। यहाँ दिखाई दे रहे ऑप्शंस में से बिल पेमेंट्स ऑप्शन पर टच करें। बिल पेमेंट्स पर टच करते ही यहाँ कुछ ऑप्शंस दिखाई पड़ेंगे, जैसे कि electricity, postpaid mobile, D T H इत्यादि। इनमें से आपको जिसका भी बिल भरना है उसे सिलेक्ट करें। हम फिलहाल landline bill payment करना चाह रहे हैं तो इसको टच करेंगे। यहाँ से landline फ़ोन की कंपनी सिलेक्ट करेंगे। हम B S N L landline individual पर क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पहले आपको जिस फ़ोन का बिल पेमेंट करना है उसे Google Pay से लिंक करना होगा। उसके लिए गेट स्टार्टेड ऑप्शन पर टच करें। यहाँ अपने landline फ़ोन का अकाउंट नंबर, फिर अपना फ़ोन नंबर जिसमें एस टी डी कोड तो हो पर आगे ज़ीरो न लगा हो, और उसके नीचे यदि आप कोई नाम डालना चाहते हैं जैसे कि होम, ऑफिस इत्यादि तो वो डालें। यहाँ एक बात का ध्यान रखें, अकाउंट को Google Pay से एक ही बार लिंक करना पड़ता है। अगली बार आप डायरेक्ट बिल पेमेंट कर सकते हैं। अब एरो के निशान पर टच करें। एरो के निशान को टच करते ही आपके landline फ़ोन नंबर से संबंधित जानकारी यहाँ पर दिखाई पड़ेगी। आगे बढ़ने के लिए लिंक अकाउंट को टच करें। लिंक अकाउंट को टच करते ही ये अकाउंट लिंक हो जाएगा। देखिए यहाँ हमारा landline का bill amount, payment due date इत्यादि डिटेल्स दिखाई पड़ रहे हैं। इसे अच्छे से चेक करके पे बिल ऑप्शन पर टच करें।
पे बिल ऑप्शन को टच करते ही ये स्क्रीन आ जाएगी। अब प्रोसीड टू पे को टच करते ही आपसे यू पी आई पिन डालने को कहा जाएगा। यहाँ आपके बैंक अकाउंट का यू पी आई पिन एंटर करके टिक मार्क पर टच करें। टिक मार्क को टच करते ही पेमेंट हो जाएगा। इस वीडियो में आपने सीखा Google pay app द्वारा मोबाइल रिचार्ज और बिल का भुगतान करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें।